सोचो कि आपके startup को इक्यावन मिलियन डॉलर की फंडिंग मिले और वो रातों रात दिवालिया हो जाए। कुछ ऐसे ही हुआ था पेपर टैप के साथ, एक ऐसा ऑनलाइन ग्रोसरी डिलीवरी एप्लीकेशन जिसकी शुरुआत नवीन और मिलिंद ने की थी। थ्री मेन रीजंस जिसके चलते ये startup रातों रात बंद हो गया। अनकंट्रोलेबल मार्केटिंग बजट, इतना ज़्यादा इन्वेस्टर्स का अमाउंट इनके पास आ चुका था जिसके चलते बहुत तेज़ी से इन्होंने कस्टमर्स को अक्वायर करना शुरू किया था, बहुत ज़्यादा हैवी डिस्काउंट्स देने शुरू किए थे एंड ऐसे में नए नए कस्टमर्स को अपने एप्लीकेशन के ऊपर लेकर तो आ गए थे ये, बट यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी की अभी तक कोई नामो निशान नहीं था। हर नए कस्टमर को अक्वायर करने के लिए कंपनी हैवी लॉसेस झेल रही थी, क्योंकि नए कस्टमर को अक्वायर करने के लिए उन्हें हैवी डिस्काउंट्स देने होते थे लगभग 70 से 80% तक। यहाँ तक कि ये जो बिजनेस मॉडल यूज करते थे उसे बोलते हैं जीरो इन्वेंट्री ओन मॉडल। खुद ज़्यादा स्टॉक रखने की बजाय वो आसपास के ग्रोसरी स्टोर्स के साथ ही कोलैबोरेट करते थे और वहीं से उठाकर सारा का सारा सामान लोगों के घरों तक पहुंचाते थे। ऐसे में तीसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम इनको फेस करनी पड़ी जिसे बोलते हैं अनकंट्रोलेबल सप्लाई। इनका सप्लाई के ऊपर बिल्कुल कंट्रोल नहीं होता था, क्योंकि आसपास के जितने भी ग्रोसरी स्टोर्स के ओनर थे वो सारे इलिटरेट थे, अनएजुकेटेड थे एंड उनको डिजिटल इन्वेंट्री सिस्टम सिखाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। ऐसे में काफ़ी सारे ऑर्डर्स कैंसिल भी होते थे, काफ़ी सारे लोगों की कंप्लेंट भी आती थी एंड इतने सारे इन्वेंट्री ग्लिचेस के चलते कंपनी हैवी लॉसेस झेल रही थी। ऐसी और केस स्टडीज के लिए भाई को फॉलो करो।